So hello friends, welcome to Ultimate Success Online Tutorial. मैं हूं अभिषेक गुप्ता और आज हम लोग करने जा रहे हैं TIME AND WORK का लेक्चर नंबर फाइव। जो लोग ये लेक्चर पहली बार देख रहे हैं उन लोगों को मैं बोलना चाहता हूं कि आप लोग ये लेक्चर देखने से पहले हमारा TIME AND WORK के पार्ट वन से लेके पार्ट फोर तक देख लीजिए, क्योंकि पार्ट वन से लेके पार्ट फोर तक हम लोगों ने बहुत सारा टाइप्स कवर किया है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और स्पेशली आज पार्ट फाइव जो मैं करने जा रहा हूँ वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको बहुत नए नए सम सीखने को मिलेगा, ठीक है। तो प्लीज़ सबसे पहले पार्ट वन से लेके पार्ट फोर देखिए, फिर आके पार्ट फाइव देख लीजिए, ठीक है। और जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ मेरा रिक्वेस्ट है आप लोग जाके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिए ताकि आप लोग कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना करें, ठीक है। तो बिना टाइम वेस्ट करके चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। तो चलिए देख लेते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है। ऐसा क्वेश्चन मैं आपको पहले भी करा चुका हूं, तो सबसे पहले क्वेश्चन को खुद ट्राई कीजिए, उसके बाद मेरा सोल्यूशन देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, if two men and three boys can complete a work in eight days and three men and two boys can can do it in seven days, how long will five men and four boys take to do it. क्या बोल रहा है, दो मेन, ठीक है, दो मेन, ठीक है, दो मेन एंड तीन बॉय, मतलब दो आदमी और तीन लड़का मिलके एक काम को कितने दिन में खत्म कर रहा है, आठ दिन में। हो गया पहला केस, ठीक है। और काम क्या है, सेम काम, ठीक है, ठीक है। दूसरा क्या बोल रहा है, तीन आदमी एंड दो लड़का मिलके काम को कितने दिन में खत्म कर रहा है, सात दिन में, ठीक है। काम तो सेम है ना, काम तो सेम है ना। अब क्या बोल रहा है, how long will five men and four boys take to do it. क्या पूछ रहा है हमें क्वेश्चन में, क्या बोल रहा है, कितना दिन लगेगा पूरा काम खत्म करने में, कितने लोगों को, पांच मेन एंड फोर बॉयज जब एक साथ काम करेगा। क्या पूछ रहा है क्वेश्चन हमें, कितना दिन ये टोटल काम को खत्म करने में लगेगा अगर पांच लो पांच आदमी और चार बच्चा एक साथ मिलकर काम करेगा। तो निकल नंबर ऑफ डेज निकालने निकालने के लिए हमें सबसे पहले क्या जानना जरूरी है, टोटल वर्क, ठीक है। तो सबसे पहले हमें क्या जानना जरूरी है, total work and next men and boys का इंडिविजुअल एफिशिएंसी। ये दो अगर हमें निकल गया तो हम लोगों का क्वेश्चन हो गया। सिंपल क्वेश्चन है, हमें क्या पता है जो टोटल काम है वो क्या है, सेम है, ठीक है। इसका मतलब क्या है, total work is same. इसका मतलब क्या है, दो केस बराबर होगा, ठीक है। जैसे क्या बोला, two men and three boys, ठीक है, दो आदमी और तीन लड़का क्या करे, एक साथ दोनों मिलके एक काम को खत्म करे कितने दिन में, आठ दिन में, ठीक है। इज इक्वल टू, क्योंकि टोटल वर्क ये क्या है, टोटल वर्क है इन लोगों का, ये क्या है, ये पोर्शन इन लोगों का टोटल वर्क है। अब दूसरा केस, और इक्वल टू क्यों ले रहा हूं, क्योंकि टोटल वर्क सेम है, काम तो सेम है ना। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, three men and two boys, men को एम से डिनोट किया, बॉयज को भी से डिनोट किया, can do it in seven days, ठीक है। तो ये क्या है, दूसरे केस का टोटल वर्क है, ठीक है। और टोटल वर्क हमें पता है सेम है, हमें पता है टोटल वर्क क्या है, सेम है, ठीक है। अब क्या करना है हमें, मेन एंड बी का एफिशिएंसी निकालना है, सिंपल है। तो क्या करेंगे अभी हम लोग, मल्टीप्लाई कर देते हैं, two into eight sixteen M twenty four B, पूरा मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, इक्वेट कर रहे हैं, and twenty one M, sorry ये इंटू लिख दिया, ये क्या होगा, प्लस होगा, ठीक है, दोनों मिलके एक साथ काम करें, मतलब ये प्लस होगा, ठीक है, गलती से मैं लिख दिया था, and two into seven fourteen B, ठीक है, हो गया। तो twenty four B minus fourteen B, ठीक है, बी को हम लोग इस साइड में लेके आ रहे हैं और एम को उस साइड में लेके जा रहे हैं, ठीक है, twenty one M minus sixteen M, ठीक है। तो अब क्या हो गया, ten B is equal to क्या है, फाइव एम, ठीक है। तो बी बाई एम, मैं इस साइड में लाइन कर देता हूँ, B by M is equal to क्या होगा, five by ten, five into one five, five into two ten, मतलब बी का एफिशिएंसी हो गया वन एंड एम का एफिशिएंसी हो गया टू। इसका मतलब क्या है, एक बॉय एक दिन में एक काम कर सकता है और एक मैन एक दिन में क्या दो काम कर सकता है। तो हमें क्या मिल गया, एफिशिएंसी। नेक्स्ट काम क्या है, हमें निकालना है टोटल वर्क, और टोटल वर्क तो हमें पता है सेम है, तो ये बी और एम का वैल्यू हम इन दोनों में से किसी में भी बिठा दे हमें आंसर मिल जाएगा। बी एंड एम का वैल्यू हम इन दोनों में से किसी में बिठा दे हम लोग का आंसर मिल जाए। आप बोलिए किसमें बिठाना है, इसमें या इसमें, क्या लेफ्ट में ही बिठाते हैं, बेस्ट है, ठीक है, मैं लेफ्ट में बिठाता हूं। तो टू, ठीक है, एम क्या है ट्वेंटी टू, ठीक है, प्लस थ्री इंटू क्या है, क्या है थ्री इंटू बी का क्या है वन, ठीक है, ब्रैकेट क्लोज इंटू एट, ठीक है। तो आपको मैं बदमाश वाला कॉन्सेप्ट समझाया था कि पहले ब्रैकेट सॉल्व करना है और ब्रैकेट के अंदर क्या आता है, आपको बदमाश समझाया था लास्ट लेक्चर में, अगर नहीं देखा है जाके पहले देखिए, ठीक है। तो two into two four plus three, ठीक है, इंटू एट, ठीक है। तो फोर प्लस थ्री क्या होता है बोलिए, फोर प्लस थ्री क्या होता है सेवन, सेवन इंटू एट क्या होता है आपका बोलिए फिफ्टी सिक्स। तो आपका टोटल वर्क क्या आ गया, टोटल वर्क आ गया आपका फिफ्टी सिक्स। अब हमें क्वेश्चन में क्या पूछा है, कितना टाइम लगेगा, how long will five men and four boys take to do it, कितना टाइम लगेगा जब पाँच मेन, पाँच आदमी और चार, चार बच्चा एक साथ मिलकर पूरा काम को खत्म करेगा। तो सबसे पहले हमारा क्या काम है, जब चार आदमी, जब सॉरी जब पाँच आदमी एंड चार बच्चा एक साथ मिलकर काम करेगा तब उन लोगों का एफिशिएंसी क्या होगा निकालने के लिए। तो आदमी का एफिशिएंसी क्या है दो, प्लस बच्चे का एफिशिएंसी क्या है एक, ठीक है, यही तो हमें मिला है ना, यही तो हमें मिला है ना। तो सिंपल है, five into ten plus four, ठीक है, तो क्या हो गया, एफिशिएंसी मिल गया दोनों का चौदह। अब क्या निकालना है, ये दो जब एक साथ काम करेगा, ये दो जब एक साथ काम करेगा तो कितने दिन में काम को खत्म होगा, तो number of days, number of days is equal to क्या होता है, टोटल वर्क, टोटल वर्क क्या मिला है हमें फिफ्टी सिक्स बाई एफिशिएंसी, दोनों मिलके जब काम कर रहा है तो हमें एफिशिएंसी क्या मिला है चौदह, तो बाई फोर्टीन, ठीक है। तो अगर आप इसको इक्वेट करेंगे तो क्या आएगा, four into fourteen into four sixteen five one means four. तो कितना दिन में काम को खत्म हो रहा है, जब ये दोनों, जब five men and four boys एक साथ काम को कर रहे हैं तो काम कितने दिन में खत्म हो रहा है बोलिए, काम खत्म हो रहा है चार दिन में। और ये हो गया आपका आंसर। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो चलिए देख लेते हैं दूसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है। तो चलिए देख लेते हैं आज का क्वेश्चन नंबर टू क्या बोल रहा है। तो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को क्वेश्चन पूछना चाहता हूं। फॉर एग्जाम्पल आप मान लीजिए आप एक दिन में दो घंटे काम करते हैं, ठीक है, आप एक दिन में कितना घंटे काम करते हैं बोलिए, दो घंटे काम करते हैं, तो दस दिन में कितना घंटे काम करेंगे, कितना काम करेंगे बोलिए, दस दिन में कितना घंटे काम करेंगे बोलिए, टेन इंटू टू मीन्स कितना, बीस घंटे काम करेंगे, ट्वेंटी आवर्स काम करेंगे। कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। अगर आप एक दिन में दो घंटे काम करते हैं तो दस दिन में कितना घंटे काम करेंगे, टेन इंटू टू, ठीक है, समझ में आ गया, कॉन्सेप्ट क्लियर। तो चलिए क्वेश्चन पे, twelve men and six boys working six hours a day can plough a field in twelve days.
Nine men and twelve boys working eight hours a day can plough the same field in nine days. In how many days will twelve men alone working nine hours a day plough the same field? तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है? तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है? Twelve men and six boys, ठीक है, twelve men and six boys working six hours a day. Twelve men and six boys मिलके एक दिन में कितना घंटे काम करते हैं? छह घंटे काम करते हैं। कैन प्लाउ ए फील्ड, एक फील्ड को प्लाउ कर, करते हैं कितने दिन में? बारह दिन में, ठीक है, बारह मेन एंड छह बॉयज, ठीक है, बारह आदमी एंड छह लड़के एक साथ मिलके एक दिन में छह घंटा काम करके एक पूरा फील्ड को प्लाउ करता है, ठीक है। कितने दिन में बोलिए, कितने दिन में? बारह दिन में, ठीक है। Next, nine men and twelve boys working eight hours a day, ठीक है, क्या बोल रहा है? नाइन मेन, नौ आदमी एंड बारह लड़का, ठीक है, एक साथ काम करता है, एक दिन में आठ घंटे काम करता है, ठीक है, working eight hours, eight hours a day, can plough the same field. ये आप नोटिस कीजिए, can plough the same field, different field नहीं बोला, can plough the same field in nine days. Plough the same field मतलब टोटल वर्क तो सेम ही है ना। मैं एक फील्ड को प्लाउ करता हूं बारह दिन में, उसी फील्ड को आप प्लाउ कर रहे हो दस दिन में, टोटल वर्क तो सेम ही है ना, फील्ड तो सेम ही है ना। इसका मतलब क्या समझ में आ रहा है आपको? टोटल वर्क हमारा सेम है। जब टोटल वर्क हमारा सेम होता है, हम लोग क्या करते हैं, दो केस को, दो केसेस को हम लोग बराबर लेते हैं, ठीक है। तो इधर आप लिख देते हैं टोटल वर्क इज सेम, ठीक है, इतना तक समझ में आ गया। In how many days will nine men alone working nine hours a day plough the same field? क्या पूछ रहे, कितना दिन में बारह आदमी जो काम कर सकता है नौ घंटे प्रतिदिन, ठीक है, उस सेम फील्ड को प्लाउ करेगा। तो इससे पहले हमें क्या जानना पड़ेगा, मैन का एफिशिएंसी और प्लाउ करने के लिए टोटल जो वर्क है उस पूरा फील्ड को, वो हमें जानना है, ठीक है, क्योंकि फील्ड तो सेम है, फील्ड में जो काम होगा वो तो सेम रहेगा दोनों के लिए। समझ में आ रहा है? मतलब काम अलग-अलग रहेगा बट जो काम करना पड़ेगा, आप एक फील्ड को प्लाउ कर रहे हैं, मैं भी सेम फील्ड को प्लाउ कर रहा हूं, काम तो सेम है ना दोनों को, दोनों को तो काम तो सेम करना पड़ेगा क्योंकि फील्ड तो सेम है ना। समझ में आ रहा है? तो चलिए पहले क्या बोला है, ट्वेल्व मेन and six boys, ठीक है, कितना घंटे काम करते हैं प्रतिदिन? छह घंटे काम करते हैं प्रतिदिन। ये क्या हो गया? एक दिन का काम हो गया। Can plough a field in twelve days, कितना दिन में कर सकता है? बारह दिन में। जैसे मैं आपको पहले ही पूछा था, आप एक दिन में दो काम, दो घंटे काम करते हैं, दस दिन में कितना करेंगे? पहले क्या हुआ, एक दिन में वो लोग कितना किया, ये पोर्शन क्या हुआ, पहले क्या हुआ, एक दिन में वो लोग कितना किया, ठीक है, बारह मेन एंड छह बॉ, छह, सॉरी, ट्वेल्व मेन, बारह आदमी एंड छह लड़का एक साथ मिलके एक दिन में कितना घंटे काम कर सकता है? बारह घंटा। Can plough a field in twelve days, तो टोटल मिला के बारह दिन में कितना करेगा? इंटू ट्वेल्व। समझ में आया? इतना तक था एक दिन, समझिए इतना तक तक एक दिन, मतलब ये जो ये पोर्शन है ना, ये एक दिन में कितना करेगा, ठीक है, ये एक दिन में कितना करेगा। आप क्या बोल रहा है, can plough a field in twelve days, ठीक है, मैं जैसे आपको बोल रहा हूं, आप अकेला एक दिन में दो घंटे तक काम कर सकते हैं, मतलब वो आपका एक दिन का हो गया। तो मान लीजिए आप और आपके बहन एक साथ मिलके एक काम को दो घंटे, मतलब एक काम, मतलब हर रोज आप और आपके बहन, फॉर एग्जाम्पल आपका नाम है ए, आपकी बहन का नाम है बी, दोनों मिलके एक दिन में कितना काम करते हैं, कितना घंटे काम करते हैं, दो घंटे काम करते हैं। तो आप लोग दस दिन में कितना घंटे काम करेंगे, इंटू टेन। समझ में आ गया? वही कॉन्सेप्ट हम लोग यूज कर रहे हैं। एक दिन में आप और आपके बहन मिलके कितना घंटे काम कर रहे हैं, दो घंटे, तो दस दिन में कितना करेंगे, इंटू टेन। समझ में आ गया? तो चलिए ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो आपका सम्स हो गया और कुछ नहीं है, ठीक है। लोग इस चीज में बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं, तो आपको नहीं होना है क्योंकि आप अल्टीमेट सक्सेस का स्टूडेंट है, USOT का स्टूडेंट है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। तो देखिए नेक्स्ट केस क्या है, nine men and twelve boys, simple is equal to, मैं इस साइड में लिख रहा हूं nine men and twelve boys. कितना घंटे काम करते हैं, आठ घंटे काम करते हैं, और कितना दिन में काम को पूरा कर रहा है, नाइन, ठीक है। तो अब हमारा काम क्या है, सिंपल इसको इक्वेट करो, ठीक है। तो हम लोगों का काम क्या है, हम लोग इक्वेट करेंगे इस चीज को, ठीक है। तो चलिए इक्वेट करते हैं, सेकंड इसको, हम्म, ठीक है। तो चलिए सिक्स, सिक्स किसके साथ कटेगा, मैं डायरेक्ट कट रहा हूँ क्योंकि इक्वल टू के ऑपोजिट है, ठीक है। तो three into two six, three into three nine, ठीक है, टू इंटू फोर एट, आप four into three twelve, three three gets cancel out. मैं डायरेक्ट कट कर दिया, ठीक है, सिंपल क्रॉस मल्टीप्लाई, ठीक है। आपको अगर समझ में नहीं आएगा तो इक्वल टू के ऑपोजिट में आप लाके कर सकते हैं। सिंपल क्रॉस मल्टीप्लाई किया, अब क्या बचा है, Twelve M plus six B is equal to क्या है, nine M plus twelve B. तो हम लोग अब आराम से एफिशिएंसी निकाल सकते हैं। तो ट्वेल्व एम माइनस इसको इक्वल टू इस साइड में आ रहे हैं, एम को एक साइड में ले रहे हैं, बी को एक साइड में ले रहे हैं, ठीक है। तो plus six B equal to के ऑपोजिट में जाएगा तो क्या होगा, माइनस सिक्स बी, ठीक है। तो three M is equal to six B, तो M by B is equal to क्या हो गया, सिक्स बाई थ्री, तो three into two six, three into one three. तो मेन का एफिशिएंसी क्या है, दो, बॉय का एफिशिएंसी क्या है, एक। इसका मतलब क्या है, एक मैन एक दिन में कितना काम कर सकता है, बोलिए, दो काम कर सकता है। और एक बॉय एक दिन में कितना काम कर सकता है, एक काम कर सकता है। तो हमारा नेक्स्ट काम क्या है, टोटल वर्क निकालना, ठीक है। तो हमारा नेक्स्ट काम क्या है, टोटल वर्क निकालना, ठीक है। तो हम लोग टोटल वर्क को निकाल लेते हैं, ठीक है। तो चलिए, हम्म, आ गया मेरा पेन, हाँ, टोटल वर्क। तो टोटल वर्क क्या है, फील्ड तो सेम है आपका, दोनों में से किसी में भी मैं वैल्यू बिठा सकता हूँ, रिजल्ट तो सेम आएगा ना, बोलिए। दोनों में से अगर मैं किसी में भी वैल्यू बिठाता हूँ तो रिजल्ट तो सेम आएगा ना, तो आराम से मैं कर सकता हूँ ये चीज। तो चलिए कर लेते हैं। तो total work is equal to क्या होगा, ट्वेल्व इंटू मेन का एफिशिएंसी, मेन का एफिशिएंसी क्या है, दो, ठीक है, प्लस सिक्स इंटू बॉय का एफिशिएंसी, बॉय का एफिशिएंसी क्या है, वन, ठीक है, हो गया, इंटू क्या है, सिक्स इंटू क्या है, ट्वेल्व। आपको ये सब हटाना नहीं है, ये पूरा जो इक्वेशन है इसको ही बिठाना है, क्योंकि यही आपका टोटल वर्क है, ठीक है, यही आपका टोटल वर्क है, इसको आप हटा नहीं सकते, ठीक है। तो अब इसको अगर आप कैलकुलेट करते हैं तो आपका वैल्यू आएगा टू वन सिक्स जीरो, ठीक है। आप लोग इसको कैलकुलेट करके देख लेना, इसका वैल्यू आएगा टू वन सिक्स जीरो। ये हो गया आपका टोटल वर्क। तो हमें अब क्या निकालने बोला है, in how many days will twelve men alone working nine hours a day plough the same field. क्या बोल रहा है, कितना दिन लगेगा जब बारह मेन, जब ट्वेल्व मेन नौ दिन तक काम कर, मतलब नौ घंटा एक दिन में काम करेगा, ठीक है, जब बारह मेन नौ घंटे एक दिन तक काम करेगा। सॉरी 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 सॉरी, क्या बोल रहा है क्वेश्चन में, क्या बोल रहा है, in how many days will twelve men alone working nine hours a day plough the same field. तो क्या बोल रहा है क्वेश्चन में कि कितना दिन लगेगा जब बारह मेन जिसका कैपेबिलिटी क्या है, एक दिन में नौ घंटे काम कर सकता है, तो कितना दिन में पूरा काम को खत्म करेगा, ठीक है। तो ठीक है, तो क्या करेंगे अभी, टोटल नंबर ऑफ डेज हमें निकालना है। तो total number of days of किसका, किसका, ट्वेल्व मेन का, ठीक है, ट्वेल्व मेन का।
क्या है? टोटल वर्क बाय एफिशिएंसी। किसका एफिशिएंसी? 12 मेन का, तो 12 मेन, तो 12 एम कितना दिन तक काम कर रहा है, कितना घंटे काम करता है एक दिन में, कितना घंटे काम करता है? 9 घंटे काम करता है। ठीक है, ठीक है, समझ में आ गया क्यों किया? सिंपल कॉन्सेप्ट है। ठीक है, क्योंकि एक बंदे का बोल दिया कि वो पर डे 9 घंटा काम करता है, इधर बोल दिया, मेंशन कर दिया है 12 मेन एलोन वर्किंग 9 आवर्स। ठीक है, इसीलिए 12 मेन इंटू 9, समझ में आ रहा है, क्योंकि वो 12 मेन एक दिन में 9 घंटे काम कर रहा है। समझने की कोशिश कीजिए। ठीक है, तो सिंपल है, 2160 12 एम, एम मतलब क्या है, इंटू 2 इंटू 9। तो आप अगर इसको कैलकुलेट करेंगे तो आएगा 2160 बाई 216। ठीक है, इसको कैलकुलेट करने के बाद आपको आएगा क्या, 2160 डिवाइडेड बाई 216, तो 216 इंटू कितना होता है, 10। तो कितना दिन में खत्म कर रहा है, 12 मेन जिसका कैपेबिलिटी है एक दिन में 9 घंटे काम करने का, वो पूरा इस फील्ड को प्लाउ कर रहा है कितने दिन में, 10 दिन में। ठीक है, कितने दिन में कर रहा है प्लाउ अकेले, 10 दिन में। And this 10 days will be your answer. I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो चलिए देख लेते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। ठीक है, तो सबसे पहले क्वेश्चन को कॉपी कीजिए और खुद ट्राई कीजिए, उसके बाद मेरा सोल्यूशन देखना, क्योंकि बिल्कुल सेम टाइप का क्वेश्चन है। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, Suresh working 6 hours a day complete a job in 12 days, Mahesh working 8 hours a day can complete the job in 15 days, how many days will it take both working 9 hours a day to complete the job. ठीक है, तो क्वेश्चन का मतलब क्या है, Suresh working nine, working 6 hours a day complete a job in 12 days. क्या बोल रहा है, सुरेश एक दिन में कितना घंटे काम कर रहा है, 6 घंटे काम कर रहा है, तो पूरा काम को कितने दिन में खत्म कर रहा है, 12 दिन में खत्म कर रहा है। क्या बोल रहा है, सुरेश एक दिन में, एक दिन में कितना काम कर, कितना घंटे काम करता है, 6 घंटे काम करता है, तो पूरा काम को, ये जॉब को, पूरा जॉब को कितने दिन में खत्म कर रहा है, 12 दिन में खत्म कर रहा है। ठीक है, नेक्स्ट महेश एक दिन में, एक दिन में 8 घंटे काम कर रहे हैं। ठीक है, महेश एक दिन में 8 घंटे काम कर रहे हैं, तो पूरा जॉब को कंप्लीट द जॉब, पूरा जॉब को कितना दिन में खत्म कर रहा है, 15 दिन में खत्म कर रहा है। ठीक है, 15 डेज में खत-, खत्म कर रहा है। अब देखना क्या है, जॉब तो सेम है, जॉब तो सेम है, जॉब तो सेम है ना, एक काम को, मैं एक काम को पूरा करूं, आप एक काम को पूरा करो, काम तो सेम ही है ना, तो क्या होगा, टोटल WORK IS SAME. जब टोटल WORK सेम होता है तो क्या होता है, इक्वल टू होता है, बराबर होता है, ठीक है। टोटल WORK क्या है, सेम है, ठीक है। तो हमें क्या निकालना है, how many days will it take both working 9 hours a day to complete the job. क्या पूछ रहा है हमें, कितना दिन लगेगा जब सुरेश एंड महेश एक साथ काम करेगा और एक दिन में कितना घंटे काम करेगा, 9 घंटे काम करेगा। कितना दिन लगेगा पूरा काम को खत्म होने में अगर सुरेश एंड महेश एक साथ काम करता है, वो भी 9 घंटा प्रतिदिन में, ठीक है। तो कितना दिन में टोटल काम को खत्म होगा, सिंपल सा बात है, पहले निकालना है सुरेश और महेश का एफिशिएंसी, नेक्स्ट निकालना है टोटल WORK, ठीक है, हो गया। तो सिंपल है। तो सुरेश को एस से डिनोट करता हूँ। सुरेश एक दिन में कितना काम करता है, छह, छह घंटे काम करता है। टोटल का कब खत्म हो रहा है, 12 दिन में खत्म हो रहा है, मतलब हो गया टोटल WORK इस साइड में। और दूसरा क्या है, महेश एक काम को कितने दिन में खत्म कर रहा है, 8 दिन में खत्म कर रहा है। तो टोटल जॉब को कब खत्म कर रहा है, 15 दिन में, ठीक है। आप टोटल WORK निकालने के लिए दोनों का एफिशिएंसी, किसी का भी एफिशिएंसी बिठा दीजिए, दोनों का वैल्यू सेम मिलेगा, ठीक है, ये याद रखना, ठीक है, क्योंकि काम सेम है। अब कहीं पे भी बिठा सकते हैं, इट्स अप टू यू। तो इससे हम लोग एफिशिएंसी निकाल सकते हैं। तो डायरेक्ट मैं कट कर देता हूँ, तो थ्री इंटू टू सिक्स होता है, थ्री इंटू फाइव फिफ्टीन होता है, टू इंटू फोर एट होता है, ठीक है। तो फोर इंटू क्या होता है, ट्वेल्व, फोर इंटू क्या बोलिए, थ्री ट्वेल्व, तो three S is equal to five M, तो S by M is equal to क्या हो रहा है, फाइव बाई थ्री। तो एस मतलब सुरेश का एफिशिएंसी है 5 एंड महेश का एफिशिएंसी है 3। इसका मतलब सुरेश एक दिन में 5 काम करता है, महेश एक दिन में 3 काम करता है, ठीक है, कवर कंप्लीट। अब नेक्स्ट है टोटल WORK। टोटल WORK क्या है, तो टोटल WORK क्या है, दोनों में से किसी की में भी वैल्यू बिठा देंगे हो जाएगा, ठीक है। तो पूरा में वैल्यू बिठाना है, तो क्या है, मैं लेफ्ट हैंड साइड में बिठा रहा हूं, आप अगर चाहे तो राइट हैंड साइड में भी बिठा सकते हैं। टोटल WORK वैल्यू सेम आएगा क्योंकि टोटल WORK हमारा सेम है, ठीक है, काम सेम है, तो इंटू ट्वेल्व, ठीक है। इसमें काटे हुए वैल्यू मत बिठाना, जो था वही बिठाना, ठीक है। मैं हर बार बोल रहा हूँ ये चीज, मिस्टेक मत करना, ठीक है, सॉरी। तो एस का वैल्यू मतलब सुरेश की एफिशिएंसी है फाइव, फाइव बिठा दिया, फाइव इंटू सिक्स इंटू ट्वेल्व, ठीक है, हो गया। तो ट्वेल्व इंटू फाइव क्या होता है, सिक्सटी, और सिक्सटी इंटू सिक्स क्या होता है, थर्टी सिक्स, सिक्सटी इंटू सिक्स क्या होता है, थ्री सिक्सटी, क्योंकि सिक्स इंटू सिक्स होता है थर्टी सिक्स और एक जीरो हो गया थ्री सिक्सटी। तो टोटल WORK हमें मिल गया थ्री सिक्सटी। तो अब क्या बोल रहा है कि सुरेश एंड महेश एक साथ काम कर रहा है और दोनों का कैपेबिलिटी है एक दिन में नौ घंटे काम करने का, ठीक है। तो वो लोग कितने डेज में पूरा काम को खत्म करेगा, कितना दिन में पूरा जो टोटल वर्क है, कितना दिन में पूरा जो टोटल वर्क है, तो टोटल वर्क हमारा क्या है 360। ये 360 को कितना दिन में खत्म करेगा, तो सिंपल है, नंबर ऑफ डेज निकलते हैं हम लोग, ठीक है। जब सुरेश और महेश एक साथ काम कर रहे हैं, ठीक है, नंबर ऑफ डेज निकल रहे हैं, number of days is equal to क्या होता है, टोटल वर्क बाई एफिशिएंसी। तो सुरेश और महेश का एफिशिएंसी क्या है, मैं डायरेक्ट बिठा रहा हूं, तो सुरेश का है पांच, फाइव एंड महेश का कितना है बोलिए तीन, थ्री, और दोनों एक दिन में कितना काम कर सकता है नाइन, ठीक है। तो पहले ब्रैकेट को सॉल्व करना है, 360, जैसे मैं बदमाश वाला आपको बोला था लास्ट लेक्चर में, एट इंटू नाइन, ठीक है। अब सिंपल है, क्या है बोलिए आप, नाइन इंटू कितना कितना होता है बोलिए, हम्म सॉरी बोलिए बोलिए बोलिए, सॉरी सॉरी मैं गलत लिख दिया। नाइन इंटू कितना होता है थ्री सिक्सटी फोर्टी, तो एट इंटू कितना होता है फोर्टी फाइव, मतलब कितना, जब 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 सुरेश एंड महेश, ठीक है, दोनों एक साथ काम करेगा वो भी नौ घंटा प्रतिदिन, तो वो लोग पूरे काम को कितने दिन में खत्म करेगा, वो लोग पूरे काम को पांच दिन में खत्म करेगा, ठीक है। और ये हो गया आपका आंसर। आई होप कि आपको ये वाला क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो चलिए देख लेते हैं मतलब और एक क्वेश्चन क्या बोल रहा है। तो चलिए तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। One of the most important question है, प्लीज जितना भी हो सके स्टार मार्क कर लीजिए, ठीक है, और समझने की अच्छी तरह से कोशिश कीजिए। A can build a wall in the same time in which B and C together can do. If A and B together can do it in 10 days and C alone in 15 days, in what time B alone do it? क्या बोल रहा है, एकदम लाइन बाय लाइन समझिए, ठीक है, लाइन बाय लाइन समझिए, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। A can build a wall in the same time in which B and C together can do it. क्या बोल रहा है, A एक दीवार को उस टाइम में बिल्ड कर सकता है जिस टाइम में, जिस टाइम में मतलब A एक दीवार को उस टाइम में बिल्ड कर सकता है जिस टाइम में B और C मिलके बिल्ड कर सकता है, ठीक है। मतलब समझ में आ रहा है। मान लीजिए फॉर एग्जांपल मैं एक दीवार को 10 मिनट में बिल्ड कर सकता हूं, ठीक है, और आप और आपके बहन मिलके उस सेम दीवार को सेम दीवार को 10 मिनट में बिल्ड कर रहे हैं, ठीक है। मतलब क्या है, मैं जिस टाइम में उस दीवार को बिल्ड कर रहा हूं उसी सेम टाइम में आप और आपके बहन एक साथ मिलकर दीवार को बिल्ड कर रहे हैं। समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है? ठीक है, समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है? सोचिए, ए एक दीवार को जिस टाइम में बिल्ड कर रहा है उसी टाइम में बी और सी मिला के उस दीवार को बिल्ड कर रहा है, ठीक है। मतलब ए ज्यादा एफिशिएंट है बी एंड सी से, समझ में आ रहा है। मैं आप और आपके बहन से ज्यादा एफिशिएंट है क्योंकि मैं अकेला, मान लीजिए मैं अकेला दो मिनट में आपके दीवार को बिल्ड कर रहा हूं, एक दीवार आपके सामने खड़ा है, आप इमेजिन कीजिए, उस दीवार को मैं अकेला दो मिनट में बिल्ड कर रहा हूं और आप और आपकी बहन दोनों मिलके उस दीवार को दो मिनट में बिल्ड कर रहे हैं। आप और आपकी बहन दोनों मिलके उस दीवार को दो मिनट में बिल्ड कर रहे हैं। मतलब मेरा एफिशिएंसी ज्यादा है, मैं अकेला कर सकता हूं, आपको करने के लिए आपके बहन भी लग रहा है, फिर भी आपका लेट हो रहा है, मतलब मेरा एफिशिएंसी ज्यादा है। समझ में आ गया, क्लियर। मान लीजिए अगर ए का एफिशिएंसी इधर दो है, ठीक है, अगर ए का एफिशिएंसी इधर दो है तो ये दो बी और सी मिला के होगा, ये दो मतलब दोनों का, इन दोनों का भी एफिशिएंसी, मतलब दोनों को मिला के दो होगा, ठीक है, इन दोनों को मिला के दो होगा, ठीक है। बट ये नहीं होगा कि बी एंड सी इक्वल है, ऐसा मत सोच लीजिए कि बी एंड सी इक्वल है, ठीक है, दोनों को मिला के दो है। फॉर एग्जाम्पल मैं दो मिनट में एक दीवार को खड़ा कर रहा हूं, आप और आपकी बहन दोनों मिला के उस दीवार को खड़ा कर रहे हैं। मे भी हो सकता है कि आप ज्यादा काम कर रहे हैं आपके बहन से, हो सकता है या नहीं हो सकता है, हो सकता है ना। मैं, आप इमेजिन कीजिए एक दीवार खड़ा है, उस दीवार को मैं अकेले दो मिनट में कर रहा हूं, ठीक है, और आप और आपकी बहन मिल के उस दीवार को दो मिनट में कर रहे हैं। हो सकता है ना कि आप आपके बहन से ज्यादा काम कर रहे हो, इसका मतलब क्या आप ज्यादा एफिशिएंट है। बट जब आप, जब आप दोनों एक साथ मिला के जब हम लोग एफिशिएंसी चेक करेंगे तो मेरे साथ आप दोनों का बराबर आएगा, क्योंकि मैं अकेला कर रहा हूं, आप दोनों मिला के कर रहे हैं। बट ये तो हो सकता है ना आप आपके बहन से ज्यादा एफिशिएंट हो। समझ में आ गया कॉन्सेप्ट क्लियर? तो नेक्स्ट जाते, इतना तक समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट, ठीक है, if A and B together can do it in ten days, अगर वो काम मतलब दीवार बनाने का काम, अगर ए मान लीजिए ये ग्रीन ए है एंड बी दोनों एक साथ मिलके, दोनों एक साथ मिलके उस पूरा दीवार बनाने का काम को खत्म करता है दस दिन में, ठीक है। जब ए एंड बी दोनों मिलके उस दीवार बनाने का काम को खत्म करता है दस दिन में, And C alone in 15 days, and C क्या कर रहा है, अलोन कर, काम कर रहा है 15 डेज में, ठीक है। ये वाला कॉन्सेप्ट आपको याद रखना है क्योंकि ये पहले हमें बोल दिया है, ठीक है। सी 15 दिन में खत्म कर रहा है, in what time B alone do the work, तो बी अकेले कितना दिन में ये काम को खत्म करेगा, तो हमें पूछा गया है बी अकेले कितना दिन में ये काम को खत्म करेगा। तो इससे पहले हमें क्या जानना है, टोटल वर्क जानना है और बी का एफिशिएंसी जानना है। तो हो गया नंबर ऑफ डेज बी का, इजी है। तो इतना तक समझना जरूरी है, बाकी तो सब सेम है। टोटल वर्क निकालना है तो टोटल वर्क हम लोग कैसे निकालते हैं, LCM of 10 and 15, LCM of 10 and 15, ठीक है। तो अगर आप एलसीएम ऑफ 10 एंड 15 करेंगे, आप चेक करके देखिए कितना आएगा, 30 आएगा, खुद करके देखिए, ठीक है। तो आपका टोटल वर्क कितना आ गया, आपका टोटल वर्क आ गया 30, 30, ठीक है। ये थोड़ा लाइट हो रहा है, मैं ब्लैक पेन से लिखता हूँ, 30, 30। तो एफिशिएंसी क्या होगा, एफिशिएंसी क्या होता है, ए प्लस बी का एफिशिएंसी क्या होगा, इसे मैं डिनोट किया efficiency work by number of days, मतलब 0 0 कट गया, तो ए प्लस बी का एफिशिएंसी क्या होगा 3, एंड सी का एफिशिएंसी क्या होगा, सी का एफिशिएंसी क्या होगा 30 बाई 15 2, मतलब सी का एफिशिएंसी है क्या 2, ठीक है 2। अब हमें क्या करना है, ए हमें टोटल वर्क मिल गया, अब सी का एफिशिएंसी मिल गया, अब हमें क्या, किसका एफिशिएंसी निकालना है, ए का एंड बी का। मेन तो टारगेट किसका है, बी का एफिशिएंसी निकालना है, क्योंकि हमें क्वेश्चन में क्या बोला है, पूरे काम को बी कितना दिन में खत्म कर रहा है, सिंपल। तो इस पॉइंट से आपको क्वेश्चन को फिर से समझना है, ठीक है। आपको क्या पता है, ए, ए, ए का efficiency is equal to, A का एफिशिएंसी इज इक्वल टू क्या है, बी और सी का दोनों मिला हुआ एफिशिएंसी, क्योंकि क्या है, ए एक काम को जिस टाइम में कर रहा है, बी और सी मिला के उसी काम को, मतलब उसी काम को सेम टाइम में कर रहा है, ठीक है। इसका मतलब क्या हो रहा है, ए का एफिशिएंसी बी और सी से ज्यादा है। समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, बोलिए। ए का एफिशिएंसी बी और सी से ज्यादा है, क्योंकि एक काम को मैं, एक काम को मैं 2 मिनट में कर रहा हूं, आप भी सेम काम को आपके बहन के साथ 2 मिनट में कर रहे हैं। इसका मतलब क्या है, मेरा एफिशिएंसी आप दोनों से ज्यादा है, आप दोनों का एफिशिएंसी मिला के मेरा एफिशिएंसी के बराबर है। इसका मतलब क्या है, ए का एफिशिएंसी ज्यादा है। समझने की कोशिश कीजिए, ए का एफिशिएंसी क्या है, ज्यादा है, बट क्या है पता नहीं है हमें। क्या पता है, सी का एफिशिएंसी 2 है और ए प्लस बी का क्या है, 3 है, ठीक है। तो आप सोचिए, आप इधर से आपको सोचना है, ए प्लस बी मिला के है 3 और सी है 2, तो ए को कितना होना चाहिए, क्योंकि एक सॉरी ए को और बी को कितना होना चाहिए जब हम लोग ऐड करेंगे बी प्लस सी को, सोचिए, ठीक है, सी का हमें पता है दो, अच्छी तरह से सोचिए, मैं धीरे धीरे एक्सप्लेन कर रहा हूं। सी का हमें पता है दो है एफिशिएंसी, और क्या पता है ए का एफिशिएंसी जो होगा वो इक्वल होगा बी और सी का एफिशिएंसी को ऐड करने के बाद, ठीक है, हमें पता है ए का एफिशिएंसी जो होगा, जो वैल्यू आएगा ए का एफिशिएंसी वो किसके बराबर होगा जब हम लोग बी एंड सी का एफिशिएंसी को ऐड करेंगे। समझ में आ गया? तो सोचिए, हमें पता है सी का एफिशिएंसी दो और हमें पता है ए प्लस बी मिला के आ रहा है तीन, तो ए का क्या वैल्यू आना चाहिए, ए का क्या वैल्यू आना चाहिए ताकि बी प्लस सी हम लोग जब प्लस करेंगे, जब बी प्लस सी करेंगे वो ए के बराबर हो। सोचिए, तो ए का वैल्यू मेरे हिसाब से अब देखिए क्या आना चाहिए, 2.5, ठीक है, क्योंकि ए का वैल्यू क्या आना चाहिए अब बोलिए, 2.5, क्योंकि हमें क्या पता है सी का पता है दो, ठीक है, 2.5 प्लस 0.5 करेंगे तो क्या आएगा, 2 प्लस 0.5 करेंगे तो क्या आ जाएगा 2.5, इक्वल हो रहा है दोनों एक दूसरे से, देखिए इक्वल हो रहा है। एक सेकेंड, ये कॉन्सेप्ट आपको जानना बहुत जरूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट सम है, मैं पहले भी बोल रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट सम है, इस चीज को समझिए, ठीक है। हमें क्या पता है ए का एफिशिएंसी बराबर होगा किसका, बी एंड सी का, और ये सिचुएशन हमें देख के क्या पता चल रहा है, ए, ए दोनों से बड़ा है, ठीक है, तो हमें क्या पता है सी का एफिशिएंसी पता है, तो हमें सोचना ऐसे है कि ए का एफिशिएंसी क्या होना चाहिए जब हम लोग सी के साथ बी का एफिशिएंसी ऐड करेंगे तो ए का बराबर होगा, ठीक है, तो हमें सोचना है। तो अगर हम लोग ए को, क्योंकि हमें क्या पता है B plus B plus A मतलब ए प्लस बी है थ्री, तो अगर हम लोग ए को पॉइंट फाइव मान लिए, ठीक है, सॉरी सॉरी सॉरी, अगर हम लोग ए को 2.5 मान लिए, ठीक है, अगर हम लोग ए को 2.5 मान लिए तो 2.5 प्लस 0.5 क्या हो रहा है थ्री, ठीक है, तो अगर मैं ए को 2.5 मान लिया तो बी क्या होगा 0.5, तो क्या आ जाएगा, दोनों को प्लस करेंगे तो थ्री, सिंपल, इतना तो समझ में आ गया। तो ए को हम लोग 0.5 माने और इस साइड में देखिए जब b प्लस सी करेंगे, क्योंकि हम लोग ए को माने क्या 2.5, ठीक है, जब b का 0.5 प्लस सी 2 है तो दोनों क्या हो रहा है बराबर हो रहा है, दोनों बराबर हो रहा है, ठीक है, समझ में आ गया। तो b का वैल्यू क्या है 0.5, तो 0.5 का मतलब क्या होता है बोलिए, 0.5 का मतलब क्या है पता है, अगर आपको पता भी नहीं है आप कैलकुलेशन करके देख लीजिए, 0.5 पॉइंट हटा देंगे तो क्या हो जाएगा नीचे 10, क्योंकि पॉइंट के बाद एक नंबर है तो एक जीरो आएगा।
तो फाइव इंटू टू टेन, मतलब बी का वैल्यू क्या आ गया, हाफ। बी का वैल्यू क्या आ गया, हाफ, ठीक है। तो बी का एफिशिएंसी क्या है, हाफ या पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव का मतलब ही होता है हाफ, वन बाई टू, ठीक है। तो बी का एफिशिएंसी हमें मिल गया क्या, वन बाई टू। ये कॉन्सेप्ट आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। तो नेक्स्ट क्या बोला है, बी पूरा काम को अकेले कितना दिन में खत्म करेगा, नो प्रॉब्लम। तो बी का number of days, number of days क्या होगा बोलिए, टोटल वर्क मतलब थर्टी बाई बी का एफिशिएंसी क्या है, हाफ, तो ये टू क्या हो जाएगा, ऊपर चले जाएगा, मतलब थर्टी इंटू टू मतलब सिक्सटी डेज, ठीक है। तो बी पूरा काम को कितने दिन में खत्म करेगा, बी पूरा काम को सिक्सटी डेज में खत्म करेगा। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपको समझ में आया प्लीज लाइक दीजिए, प्लीज। लोग डिसलाइक देने आ जाते हैं, मेरे को समझ में नहीं आता क्यों देता है, लाइक नहीं देता है, और आप लोग वीडियो देखने के बाद भी लाइक नहीं देते, यार दुख नहीं होगा यार, इतना मेहनत कर रहा हूँ, एक लाइक तो बनता है यार, दे दो, आपके ही भला ही होगा, ठीक है। फ्री में पढ़ा रहा हूँ आप लोगों को, तो कुछ तो देना चाहिए ना, लाइक ही दे दीजिए। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो चलिए देख लेते हैं और एक most important question and tricky question, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन को एक साथ पढ़ लेते हैं। A can do a job in 3 days, B can do 3 times that job in 8 days, and C can do it and C can do 5 times that job in 12 days. If all of them work together, they will finish the job in. ठीक है, क्या बोल रहा है, A can do a job in 3 days. A एक जॉब, एक काम 3 दिन में खत्म कर सकता है, ठीक है। ए एक काम को कितने दिन में खत्म कर सकता है, 3 दिन में खत्म कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट, ठीक है, क्या बोल रहा है, एक सेकेंड पेन रेडी करने दीजिए। B can do 3 times that job in 8 days, ठीक है। बी क्या कर सकता है, बी क्या कर सकता है, 3 times of that job in 8 days, ठीक है। सोचिए बी क्या कर सकता है, 3 गुना उस जॉब का खत्म कर तक कर सकता है 8 दिन में, तो जॉब कितने दिन में खत्म करेगा? आप, आप सोचिए, आप 3 गुना, आपको एक काम मिला है, आपको एक काम मिला है, सोचिए ये आपको काम मिला है, ठीक है, ये आपको काम मिला है, इस काम, इस काम से आप 3 गुना ज्यादा खत्म कर सकते हैं 8 दिन में, तो इस काम को आप कितने, मतलब कितने दिन में खत्म करेंगे?
इस काम का, ये आपको काम मिला है, ठीक है, ये जो है आप सोचिए, ये आपको काम मिला है, इस काम का तीन गुना, तीन डबल, मतलब तीन डबल मतलब थ्री टाइम्स, मतलब इस काम का ट्रिपल काम, ठीक है, इस काम का ट्रिपल काम, तीन गुना काम, ठीक है, इस काम का तीन गुना काम आप कितने दिन में खत्म कर सकते हैं? आठ दिन में खत्म कर सकते हैं। तो ये काम आप कितने दिन में खत्म करेंगे? एट बाई थ्री। समझ में आया? अगर इस काम का आपको एक काम मिला है, इस आपको मान लीजिए ये काम मिला है, ठीक है, आपको मान लीजिए ये काम मिला है, ठीक है, ये काम का तीन गुना काम आप आठ दिन में खत्म कर सकते हैं, ठीक है, तो ये काम आप कितने दिन में खत्म करेंगे? एट बाई थ्री, सिंपल। तो, तो समझ में आ गया ये वाला। तो बी, ठीक है, जो काम दिया था उससे तीन गुना काम आप आठ दिन में खत्म करता, कर सकते हैं, तो इस काम को बी कितने दिन में खत्म करेगा? एट बाई थ्री डेज। समझ में आ गया? एट बाई थ्री डेज आपको समझ में आ गया। नेक्स्ट है सी, सेम सी उस काम का पांच गुना काम, फाइव टाइम्स काम बारह दिन में खत्म कर रहा है, ठीक है, फाइव टाइम्स काम बारह दिन में खत्म कर रहा है, तो सी उस काम को कितने दिन में खत्म करेगा? सी उस काम के फाइव टाइम्स काम बारह दिन में खत्म कर रहा है, तो सी उस काम को कितने दिन में खत्म करेगा? ट्वेल्व बाई फाइव डेज। समझ में आ गया? तो आपको मैं चैप्टर में सिखाया था, एकदम चैप्टर के शुरुआत में सिखाया था, ठीक है, efficiency, efficiency is the inverse of time. Time मतलब नंबर ऑफ डे, तो टाइम क्या होगा? Is the inverse of efficiency, ठीक है। ये मैं आपको एकदम फर्स्ट पार्ट में सिखाया था, time is the inverse of efficiency and efficiency is the inverse of time. मतलब क्या है, अगर टाइम, अगर टाइम टू बाई थ्री है तो एफिशिएंसी क्या होगा, उसका उल्टा, मतलब थ्री बाई टू। ये मैं आपको सिखाया था। तो इधर हमें क्या पता है, इधर हमें पता है टाइम, ठीक है, इधर हमें पता है टाइम, ठीक है, कि ए तीन दिन में पूरा काम को खत्म कर रहा है, उस काम को जो पर्टिकुलर एक काम है उस काम को ये तीन दिन में खत्म कर रहा है, बी कर रहा है एट बाई थ्री डेज में एंड सी कर रहा है ट्वेल्व बाई फाइव डेज में उस काम को, ठीक है। और एफिशिएंसी का मतलब क्या होता है, कोई भी बंदा एक दिन में कितना काम कर सकता है, तो हमें टाइम पता है, तो टाइम के उल्टा क्या होता है, एफिशिएंसी। तो इधर से ए का एफिशिएंसी हमें निकल जाएगा, तो ए का एफिशिएंसी क्या होगा इधर से बोलिए, ए का एफिशिएंसी हमारा होगा थ्री का उल्टा क्या है, थ्री के नीचे अगर कुछ नहीं है मतलब क्या है, वन है, तो थ्री का उल्टा क्या होगा, वन बाई थ्री। तो ए का एफिशिएंसी हो गया वन बाई थ्री, बी का एफिशिएंसी क्या हो गया थ्री बाई एट, ठीक है, बी का एफिशिएंसी क्या हो गया थ्री बाई एट, ये वाला चीज मैं पोस्ट देता हूं, ठीक है। एंड सी का एफिशिएंसी क्या हो गया, उल्टा फाइव बाई ट्वेल्व, ठीक है। इस कॉन्सेप्ट से हम ये चीज निकाल लिए, ठीक है, कि एफिशिएंसी समझ में आ गया ये वाला चीज, ठीक है, समझ में आ गया, एक सेकेंड, ठीक है। तो ये लोग, ठीक है, एक दिन में कितना काम कर सकते हैं, ठीक है, ये लोग एक दिन में कितना काम कर सकते हैं आप बोलिए, ठीक है, मतलब तीनों मिले, क्योंकि हमें क्वेश्चन क्या पूछा है, if all of them work together they will finish the job in, अगर तीनों मिलके एक साथ काम करता है तो वो लोग काम को कब खत्म करेगा, ठीक है। अगर तीनों एक साथ मिलके ऐसा क्वेश्चन आएगा ना तो आपको ऐसे सॉल्व करना है, ठीक है। ये एक टाइप है जो मैं आपको सिखा रहा हूं, ठीक है, फिर से ध्यान दीजिए, एक टाइप है जो मैं आपको सिखा रहा हूं, ऐसा टाइप आएगा तो आपको ऐसे सॉल्व करना है, ठीक है। तो हमें क्वेश्चन में क्या पूछा, if all of them work together they will finish the job in, अगर तीनों एक साथ काम करते, A B and C, A B C तीनों एकजुट होकर काम करता है तो काम को कब खत्म होगा, तो ठीक है, तो पहले हम लोग क्या करते हैं, तीनों एक साथ काम करें, A plus B plus C, तीनों एकजुट होकर काम करें, मतलब one by three, three by eight and five by twelve, ठीक है, ठीक है। तो इसको अगर आप सॉल्व करेंगे तो आपका वैल्यू आएगा, ठीक है, नाइन बाई एट, ठीक है। जब तीनों मिलके एक साथ काम करेगा तो तीनों, तो इसको अगर कैलकुलेट करेंगे, जब तीनों A plus B plus C जब तीनों मिलके एक साथ काम करे तो कितना काम कर रहा है, नाइन बाई एट काम कर रहा है, ठीक है, नाइन बाई एट काम कर रहा है, ठीक है। अब हमें क्या बोला है, जब तीनों मिलके एक साथ काम करेगा तो ये काम कितने दिन में खत्म होगा, तीनों मिलके काम कर रहे हैं क्या, नाइन बाई एट, और हमें क्या पता है, और ये क्या है, तीनों का एफिशिएंसी है, तीनों मिलके एक साथ काम कर रहे हैं, A plus B plus C, मतलब तीनों का एफिशिएंसी को हम लोग ऐड कर दिए तो तीनों मिलके कितना काम कर रहा है एक दिन में, नाइन बाई एट, ठीक है। तीनों मिलके एक दिन में कितना काम कर रहा है, नाइन बाई एट, ठीक है। और हमें क्या पता है, time is the inverse of efficiency, ठीक है, तीनों मिलके एक साथ काम कर रहा है और हमें क्या पता है, time is the inverse of efficiency and efficiency is the inverse of time. तो कितना, और नंबर ऑफ डेज क्या होता है, टाइम होता है, नंबर ऑफ डेज। तो कितना दिन में ये काम को खत्म होगा, तो कितने दिन में ये काम को खत्म होगा, तो क्या होगा, time is the inverse of efficiency and efficiency is in the is the inverse of time. तो ये क्या है, तीनों का एफिशिएंसी है, ये क्या है, तीनों का एफिशिएंसी है, A plus B plus C का एफिशिएंसी तो है ना, कि कितना, मतलब एक दिन में ए बी एंड सी एक साथ मिलकर कितना काम कर रहे हैं, नाइन बाई एट काम कर रहे हैं, तो कितना नंबर ऑफ डेज लगे ये काम को खत्म होने में, कितना नंबर ऑफ डेज लगे ये काम को खत्म होने में, एट बाई नाइन डेज। क्यों? क्योंकि हमें पता है इनवर्स है तो उल्टा हो जाएगा। समझ में आया? तो आप तो ये बात बोल सकते हैं कि एफिशिएंसी तो एक दिन के लिए निकला है, तो नंबर ऑफ डेज कैसे निकाला? यार यही तो, यही तो बात है ना, एफिशिएंसी तो टाइम का उल्टा है ना, इनवर्स है ना, तो हम लोग उल्टा करेंगे तो सही दिन निकल जाएगा ना। इसमें क्या एफिशिएंसी तो एक दिन का ही होता है ना, बट टाइम तो टोटल का ही होता है ना। समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है? ठीक है सोचिए, मैं एक सेकेंड सोचिए, हम लोग क्या पढ़े हैं। Efficiency is the inverse of time and time is the inverse of efficiency. तो आप लोग बोलिए एफिशिएंसी क्या होता है? कोई इंसान एक दिन में क्या काम कर रहा है, ठीक है, और टाइम क्या होता है? नंबर ऑफ डेज होता है, आठ दिन हो सकता है, दस दिन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। Is it really matter? But time को हम लोग उल्टा कर देंगे तो एक दिन मिल जाता है, एक दिन में कितना काम कर रहा है। समझ में आ रहा है? दिमाग में घुस रहा है? तो ढक्कन खोल के दिमाग में घुसाना पड़ेगा इस चीज को, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए ठीक है, एफिशिएंसी का मतलब क्या है? कोई भी इंसान एक दिन में कितना काम कर सकता है, और टाइम क्या होता है? देखिए आठ दिन एट बाई थ्री डेज, तीन दिन sorry eight by three days and twelve by five days, मतलब कितना दिन में हो रहा है, और एफिशिएंसी क्या है, एक दिन में कितना काम हो रहा है। समझ में आ गया? तो ये क्या था, कितना दिन में टोटल काम खत्म हो रहा है, ठीक है, can do a job in three days. तो इसका उल्टा किया तो क्या निकल गया कि ए एक दिन में कितना काम कर सकता है, ये देखिए बी पूरा जॉब को कितना दिन में खत्म कर रहा है, एट बाई थ्री डेज। तो इसको उल्टा किया तो क्या निकल गया, बी एक दिन में क्या काम कर सकता है, सी, सी का क्या है, ट्वेल्व बाई फाइव डेज में पूरा काम को खत्म कर रहा है, जॉब को खत्म कर रहा है। तो इसका उल्टा कर दिया तो क्या निकल गया, सी एक दिन में कितना काम कर रहा है, ठीक है। तो अब इधर क्या किया, तीनों मिलके एक दिन में कितना काम कर सकता है निकाले, जो है नाइन बाई एट डेज। इसको उल्टा कर दिए तो क्या निकल गया, टोटल काम तीनों मिलके अगर काम करते हैं, इसको उल्टा कर दिया तो क्या निकल गया, जब A plus B plus C तीनों मिलके एक साथ काम करेंगे तो टोटल काम कितने में खत्म होगा, एट बाई नाइन डेज, ठीक है। इसके साथ इसको कंपेयर कीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। अगर फिर भी कोई भी दिक्कत है प्लीज कमेंट कीजिए, ठीक है, मैं आपको फिर से समझा दूंगा, ठीक है। तो चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो चलिए देख लेते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ लीजिए फिर सॉल्व कीजिए। A and B can do a piece of work in 40 days. Their skill of doing the work are in the ratio eight is to five. How many days will A take if engaged alone? तो क्या बोल रहा है, A and B can do a piece of work in 40 days, मतलब A and B जब एक साथ काम करेगा तो कितने दिन में काम को खत्म करेगा, 40 दिन में। मतलब ए प्लस बी जब एक साथ काम को खत्म कर, एक साथ काम को करेगा तो खत्म करेगा कब, 40 डेज में, ठीक है। Their skill of doing the work are in the ratio eight is to five. Skill of doing the work are in the ratio eight is to five. Skill of doing the work, A and B का skill of doing the work मतलब क्या होता है, एफिशिएंसी। एक दिन में कितना काम कर सकता है, एफिशिएंसी। आप कितना स्किलफुली एक दिन में काम कर सकते हो, क्या हो गया, एफिशिएंसी, ठीक है। तो क्या बोला है, दोनों का skill of doing the work दिया है एट इज टू फाइव, मतलब पहले ए है सेकंड में बी है, मतलब पहले 8 है, मतलब दोनों का skill of doing the work are in the ratio eight is to five, मतलब ए का एफिशिएंसी क्या है 8, बी का एफिशिएंसी क्या है 5, ठीक है। How many days will it take if A engage alone, पूरा काम खत्म करने में कितना टाइम लगेगा अगर ए अकेला करता है। ए का एफिशिएंसी पता है, ठीक है, क्या निकालना है, टोटल वर्क निकालना है, ठीक है। तो इससे हम लोग टोटल वर्क आराम से निकाल सकते हैं, क्योंकि हमें क्या पता है, ए प्लस बी का एफिशिएंसी पता है और दोनों मिलके काम को कितने दिन में खत्म कर रहा है, 40 डेज में। तो क्या हो गया, टोटल वर्क। सिंपल वैल्यू बिठा दीजिए, कौन कौन काम कर रहा है, ए प्लस बी एक साथ काम कर रहे हैं, मतलब सॉरी एट प्लस फाइव, ठीक है, इंटू फोर्टी, ये क्या हो गया हमारा टोटल वर्क, ठीक है, टोटल वर्क हो गया। तो हो गया क्या, थर्टीन इंटू फोर्टी, मैं टोटल वर्क को इधर टी डब्ल्यू से लिखता हूँ, ठीक है, थर्टीन इंटू फोर्टी, तो zero three into four twelve, one one four five, five twenty हो गया हमारा टोटल वर्क, ठीक है। अब क्या है, क्या निकालना है, ए अगर अकेला काम करेगा तो कितने दिन में खत्म करेगा, तो ए का नंबर ऑफ डेज, तो ए का नंबर ऑफ डेज क्या है 520 डिवाइडेड बाई ए का एफिशिएंसी क्या है 8, तो six forty eight four five, मतलब क्या हो गया 65 डेज। अगर आपको क्वेश्चन में ए ना पूछ के बी पूछा जाता, अगर बी अकेला पूरा काम को कितने दिन में खत्म करेगा, तो क्या है बी का नंबर ऑफ डेज, वो भी मैं दिखा देता हूँ। Total, total work by B का एफिशिएंसी, टोटल वर्क क्या है 520 बाई बी का एफिशिएंसी क्या है, क्या है, क्या है 5, five into one five zero, five into four twenty, one hundred four days, ठीक है। तो हमारा आंसर तो है 65, अरे डे लिखा डेज, ठीक है। अगर आप चाहे तो बी का भी आप देख लीजिए, ठीक है, कभी कभी बी का भी पूछ देता है। आई होप कि आपको आज का लेक्चर पसंद आया होगा। अगर लेक्चर पसंद आए तो मेरा एक ही रिक्वेस्ट है, प्लीज लाइक कीजिए। आप लोग यही नहीं करते, सब वीडियोस देखते हैं, लाइक he नहीं करते। प्लीज लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए कि आपको वीडियो कैसा लगा। अगर कोई डाउट है प्लीज़ बोलिए, और चैनल को तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि हम लोग अभी डेली रेगुलर वीडियोस लाते रहेंगे और जितना भी इंपॉर्टेंट टाइप्स है हम लोग सब कुछ कवर कर देंगे, ठीक है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और बेल आइकन को दबा दीजिए। कोई भी डाउट्स है बोलिए, ठीक है। और ये जो लेक्चर मैं आपको करा है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ मिस मत कीजिए। आप लोग बहुत ज़्यादा बड़े बड़े कोचिंग में पढ़ते होंगे, प्लीज़ जाके दोनों के साथ मेरा टीचिंग स्टाइल और बाकी का टीचिंग स्टाइल चेक कीजिए। और ये लेक्चर अगर आप कर लेंगे ना तो आप कोचिंग में जाके चैलेंज कर सकते हैं कि मेरे को सब आता है, ठीक है। तो चलिए, bye friends, have a nice day and all the best.